विधान सभा चुनाव 2030 की मत गड़ना होने के बाद चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों का दम खम पता चल गया है कि कौन कितने पानी में है जेतका दम भरने वाले कई प्रत्याशियों को केवल दो अंक में ही वोट मिल पाएं सागर जिले में 97 उम्मिदवारों में से 81 प्रत्याशी ऐसे भी है जो अपनी जमानत नहीं बचा पाएं है चुनाव लड़ने वाले उम्मिदवार को कुल किये गए मतदान का छटवा हिस्सा का वोट प्रतिशच्चा ही होता है लेकिन भाजपा और कॉंग्रिस को छोड़ कर कोई भी उम्मिदवार इतने वोट हासल नहीं कर पाएं कि वो अपनी जमानत बचा पाते जिन प्रतियाश्यों की जमानत जब्त हो जाती है उनके फॉर्म के साथ जमा होने वाले पैसे नर्वाचन आयूग के द्वारा वापस नहीं किया जाते है सबसे अधिक सागर विधान सभा सीट में 21 लोग चुनावी मैदान में थे जिसमें भाजपा और कॉंग्रिस को छोड़ कर 19 प्रतियाश्यों की जमानत जब्त हुई है इसी तरह का हाल अन्यविधान सभाओं का भी रहा जहां कुरई में 8 उम्मिद्वार मैदान में थे जिसमें 6 प्रतियाश्यों के जमानत जब्त हुई रहली में 15 उम्मिद्वार मैदान में थे 13 चुनाव लड़ने वाले अभ्यर्थियों की जमानत जब्त हुई नर्यावली से 9 प्रतियाश्यों मैदान में थे इनमें 7 प्रतियाश्यों अपने जमानत नहीं बचा पाएं सुर्खी में 12 प्रतियाश्यों मैदान में थे 10 की जमानत जब्त हुई है देवरी विधान सभा में 12 प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे थे 10 प्रत्याशी के जमानत जब्त हुई है बंडा से 14 में से 12 की जमानत जब्त हुई है और बीना में 8 में से 6 की जमानत जब्त हुई है बाटसले। कर्वाइसलिय। झाल